हेलो दोस्तों नमस्कार। आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे श्यानता और देखेंगे कि श्यानता क्या होती है, श्यानता की परिभाषा क्या है, श्यानता कहाँ पर कम होती है, कहाँ पर ज़्यादा होती है। विभिन्न उदाहरणों के माध्यम से आपको बहुत ही अच्छे से समझा देंगे कि श्यानता क्या है और कितने नंबर का क्वेश्चन पेपर में आता है, सब कुछ आपको बताएंगे। वीडियो को पूरा जरूर देखना। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं श्यानता की परिभाषा। तो परिभाषा है तरल का वह गुण जिसके कारण तरल अपनी विभिन्न परतों के बीच होने वाली सापेक्ष गति का विरोध करता है, श्यानता कहलाता है। ठीक है, एक बार फिर से आप लोग देखिएगा। कहा जा रहा है कि तरल, तरल में आप लोग जानते हैं क्या आता है, तरल में द्रव आता है और गैस आती है, दो चीज़ें ही आती हैं, द्रव आता है और गैस आती है। ठीक, तो तरल का वह गुण जिसके कारण तरल अपनी विभिन्न परतों के बीच होने वाली सापेक्ष गति का विरोध करता है, श्यानता कहलाता है। ठीक, अब आप पहले सुन देखिएगा कि इसमें लिखा गया है विभिन्न परतों, तो परत क्या है। जैसे मान लीजिए आपकी गिलास, आपके पास एक गिलास पानी है, ये पानी है, पानी आप इस तरह से दिखाते हैं, जैसे अगर गिलास में पानी भरा है दूसरी तरह आपको दिखाई देता है, लेकिन जब आप इसका चित्र बनाते हैं एक गिलास पानी का तो आप इस तरह से दिखाते हैं। अब आप बताइए कि आप इस तरह से पॉइंट पॉइंट में ही क्यों दिखाते हैं, रंग भी तो सकते हैं, लेकिन आप देखेंगे तो कि मोस्टली जगह पर आपको इसी तरह पानी दिखाई जाएगा पॉइंट पॉइंट में। पॉइंट पॉइंट में दिखाने का ये अर्थ है कि जैसे एक गिलास आपके पास पानी है तो उसमें जो ये पॉइंट है ये एक परत है, ठीक, ये एक परत है, दूसरी परत है, तीसरी परत है। इसे आप इसमें देखिए, ये हमारे पास है एक कागज़। अब इसमें जल की परत देखिए, जो आपके पास ये पॉइंट दिखाए गए हैं, ये ये जो लाइनें दिखाई गई हैं ये परत हैं। एक्चुअली में जो आप पानी आपके पास होता है उसमें आपको दिखाई भले से इस तरह देता है, लेकिन वो पानी बहुत ज़्यादा परतों से मिलकर बनता है। परत आप समझते हैं ना, कई उसमें लेयर होती हैं, तो लेयर के ऊपर लेयर, लेयर के ऊपर लेयर, लेयर के ऊपर लेयर। कभी आप एक गिलास पानी लीजिएगा, या आप अगर आपके पास बकेट है तो आप एक बकेट पानी लीजिएगा, इसे आप बाल्टी बोलते हैं, एक बाल्टी पानी, और उसको थोड़ा हाथ से ऐसे ऐसे घुमा दीजिएगा चार पांच बार, तो आप देखेंगे कि यहाँ तक तो आपका जो पानी है ऊपर वाला है बहुत तेज़ नच रहा है, यहाँ से लेकर ये इतना पानी इतनी दूर का बहुत तेज़ घूम रहा है, लेकिन जो नीचे का पानी है वो धी वो बहुत ही धीरे घूम रहा है। अब धीरे क्यों घूमता है, इसके लिए रीज़न ये है, यही श्यानता। देखिए जब मान लीजिए अभी आप देखिए अभी आप रोड पर चलते हैं, पीछे करते हैं, रोड पर आप चलते हैं तो आपके और आपके पैर या फिर आप टायर यानी साइकिल से चलते हैं, मोटरसाइकिल से टायर, इन दोनों के बीच एक बल लगता है जिसे आप बोलते हैं फ्रिक्शन यानी कि घर्षण, एक बल लगता है ये वाला। अब जैसे आपके और रोड के यानी ठोस, ये इसे हम लिखते हैं ठोस और ठोस के मध्य, और ठोस के मध्य जो बल लगता है उसे हम बोलते हैं फ्रिक्शन यानी कि घर्षण बल। इसी प्रकार जो द्रव और द्रव के मध्य लगता है, द्रव और द्रव के मध्य जो बल लगता है उसे हम बोलते हैं क्या, श्यानता, यानी कि विस्कोसिटी। ठीक, अभी आप लोग समझ जाएंगे, अभी आपको थोड़ा कंफ्यूजन होगा। अब पहले बात आप ये देखिए, अब इसमें बल आप जानेंगे कैसे कि लग रहा है इसमें। मैंने आपको पहले बताया, आप एक बाल्टी में पानी लीजिए, ऊपर की तरफ आप उंगली से या फिर अगर आपके पास कोई छड़ है तो उसे आप बहुत तेज़ी से घुमाइए, तो क्या होगा, नीचे वाला जो पानी है वो नहीं मतलब घूमेगा, कम वेग से घूमेगा और ऊपर वाला पानी बहुत ज़्यादा वेग से घूमेगा। कारण यह है कि देखिए, जैसे आपके पास आपने ऊपर डाला, ये ऊपर वाली परत है, बीच वाली परत है, ये यहाँ पर, और नीचे वाली परत है सबसे नीचे वाली। ठीक, अब आपने अपने हाथ को ऊपर रखा तो ऊपर वाली परत तो भाई बहुत तेज़ घूमेगी। अब क्या हुआ कि अब जब दूसरी परत की मतलब तरफ आपका बहाव गया तो इसके और इसके बीच श्यान बल, यानी कि जिसे आप देखिए अभी घर्षण बल बोलते हैं, तो श्यानता गुण है और श्यान बल लगने लगता है, जिसे आप श्यानता ही बोलते हैं। तो जब विस्कोसिटी इसमें लगने लगती है तो इसमें का इसमें का अब देखिए, जैसे अब यहाँ पर एक हाथ मैंने इस तरह रखा, ये मेरा दूसरा हाथ है, अब मैं इस तरह से चलूँगा तो मुझे बहुत बल लगाना पड़ेगा, और अगर मैं सीधे जाऊँगा बिना कहीं पर रगड़े तो मैं बहुत तेज चला जाऊँगा। तो सेम टू सेम यही बात इसमें भी है, ऊपर वाली परत नीचे वाली परत को टक्कर मारती है तो इसका जो वेग है यानी इसका वेग इससे कम हो जाता है, क्योंकि जो वेग इसमें है अगर टक्कर मारेगी तो कुछ बल उस टक्कर में ख़त्म हो जाएगा, इसका वेग कम हो जाएगा। फिर इसका वेग, जो इसका वेग है, जब इसमें वेग स्थानांतरित करेगी तो एक टक्कर मारेगी, इसका वेग थोड़ा कम हो जाएगा। तो यही होता है, जैसे आप ऊपर नचाते हैं तो ये थोड़ा टक्कर मारते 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 यहाँ से से बल कम होते कम होते कम होते आता है, और नीचे एकदम जो आपका जो आप ऊपर बल लगाते हैं, यहाँ पर जो बल लगाते हैं वो स्थानांतरित होते होते यहाँ पर बहुत कम हो जाता है। तो इसलिए जो आपका नीचे वाला पानी है बहुत कम घूमता है। आप समझ गए होंगे मैं क्या, क्या, क्या कहना चाह रहा हूँ। कुल मिलाकर बात ये समझिए कि जब जो द्रव होते हैं और गैस होती हैं उनके जो परतें हैं, जब उनमें गति होती है, अब ये परतें हैं तो एक आगे की तरफ तो जाएगी ही, आगे जाएगी ये वाली परत, तो अब देखिए ये भी जाने की कोशिश करेगी, तो जाएगी तो ऊपर वाले के साथ, तो जो इन दोनों के मध्य जब ये दोनों आपस में मिलती हैं तो एक घर्षण बल उत्पन्न होता है, द्रवों का घर्षण बल जिसे आप विस्कोसिटी यानी श्यान बल बोलते हैं, उसी बल को हम बोलते हैं श्यानता। जो इसमें सापेक्ष गति का विरोध होता है श्यान बल के कारण, उसी श्यान बल के कारण जो विरोध होता है उसे श्यानता बोलते हैं। आप एक लाइन में ऐसे लिख सकते हैं, अगर आपको ये वाला याद हो रहा है कि तरल का वह गुण जिसके कारण तरल अपनी विभिन्न परतों के बीच होने वाली सापेक्ष गति का विरोध करता है, श्यानता कहलाता है। अच्छा, अब आप ये बताइए कि आप श्यानता कहाँ पर ज़्यादा होती है, कैसे आप पता लगाएंगे? अगर मैंने आपको दे दिया जल दे दिया एक जगह पर, वाटर जिसे आप बोलते हैं, मैंने आपको वाटर दे दिया, ये हो गया हमारा वाटर, और ये हमारा हो गया पेट्रोल, और ये हमारा हो गया आ, क्या लिख देते हैं, दूध, मिल्क, तीन चीज़ हो गया। अब आप बताइए किस में ज़्यादा श्यानता है? ये एक नंबर है, ये दो नंबर है, ये तीन नंबर है। बताइए आप, थोड़ा बताने की कोशिश कीजिए, ज़्यादा श्यान कौन है, किस तरल की सापेक्ष गति के बीच ज़्यादा विरोध होगा?
आंसर है मिल्क, दूध, क्योंकि दूध गाढ़ा होता है। आप ध्यान दीजिएगा, अगर अभी आपके पास कोई गीली मिट्टी है तो गीली मिट्टी में आप ऊपर की तरफ चाहे जितना बल लगाकर ऐसे घुमाएंगे, लेकिन नीचे वाला भार बिल्कुल भी नहीं घूमेगा। इतना आप रखिए याद, जो जितना गाढ़ा होगा, जितना गाढ़ा होगा उतनी ही श्यानता अधिक होगी, जितना गाढ़ा उतनी श्यानता अधिक होगी, श्यानता अधिक, ठीक। जितना गाढ़ा होगा उतनी श्यानता अधिक होगी और जितना पतला होगा उतनी श्यानता कम होगी, ठीक। पतला होगा सापेक्ष गति का विरोध बिल्कुल नहीं होगा, बहुत ही पतला होगा तो, और गाढ़ा होगा तो सापेक्ष गति का विरोध ज़्यादा होगा। तो जब गाढ़ा रहेगा श्यानता अधिक रहेगी, पतला रहेगा तरल तो श्यानता कम रहेगी। अब यहाँ से मैंने बोला था कि आपको बता दें कि कहाँ से क्वेश्चन बनता है, तो क्वेश्चन इसमें लगभग एक ही आता है, ऑप्शनल क्वेश्चन, और जितने भी आते हैं न्यूमेरिकल आते हैं। न्यूमेरिकल हम आने वाली वीडियोज में देखेंगे, अगर आपको चाहिए तो कमेंट कीजिएगा। इसमें एक ही आता है क्वेश्चन ज़्यादा ज़्यादातर, ये वाला क्वेश्चन है, ताप बढ़ाने पर द्रव की श्यानता घटती है तथा गैसों की श्यानता बढ़ती है, ठीक। इसे आप लोग याद करके रखिएगा, ताप बढ़ाने पर द्रव की श्यानता घटती है तथा गैसों की श्यानता बढ़ती है। कारण ये है कि अगर आपने, जैसे मान लीजिए हमारे पास ये एक जल है, द्रव है ये, अब मैंने इस पर ताप बढ़ाया, मैंने इसको उबालना शुरू किया। जब मैं उबालना शुरू करूँगा इसको तो इस ये ऊपर की तरफ जब कुछ भाप बन के यहाँ पर उड़ने लगेगा, यानी क्या है, जो द्रव है ये पतले होने की इसकी प्रक्रिया शुरू हो गई है, तभी ऊपर भाप बन रहा है, पानी ही तो है, भाप बन रहा है, तो भाप बनता है, तो भाप बन जाएगा तो तरल की अपेक्षा जो इसकी श्यानता है बहुत कम, यानी कि जो तरल की अपेक्षा है बहुत पतला हो जाएगा। बताइए भाप पतली है कि पानी पतला है? तो भाप पतली है, तो ये भाप के रूप में कन्वर्टिंग शुरू हो जाएगी, तो भाप जो है पतला होता जाएगा, तो तरल भी पतला होता जाएगा, अर्थात इसकी श्यानता न्यूनतम होती जाएगी, बहुत ही कम हो जाएगी, ठीक। और इसके विपरीत अब अगर आप किसी गैस को लीजिए, आप देखिए, आप इसे ठंडी के दिनों में महसूस कर सकते हैं, आप किसी गैस को लीजिए और गैस को अंदर से गर्म कीजिए, एक आप पॉलीथीन लीजिए और पॉलीथीन को नीचे से जहाँ पर आग जल रही है थोड़ा उसे ऊपर करके गर्म कीजिए, तो क्या होगा, आप देखेंगे कि जो तरल है, यानी कि जो आपके पास पॉलीथीन है उस पर थोड़ा थोड़ा कहीं पर आपको पानी दिखाई देने लगेगा। तो आप बताइए गैस की ज़्यादा श्यानता होगी कि पानी की? तो पानी में चेंज होने लगेगा, तो इसीलिए पानी की श्यानता ज़्यादा होती है। ताप बढ़ाने पर गैसों की श्यानता ज़्यादा होगी और ताप बढ़ाने पर द्रव की श्यानता कम होगी। ये आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। I hope आप लोग समझ गए होंगे। अब तीन ही चीज़ें हैं, श्यानता वही है जो तरल के बीच सापेक्ष, तरल की विभिन्न परतों के बीच होने वाली सापेक्ष गति का विरोध करती है, और जब गाढ़ा होगा तरल तो श्यानता अधिक रहेगी, तरल पतला होगा श्यानता कम रहेगी। ताप बढ़ाने पर श्यानता, द्रव की श्यानता घटती है और गैसों की श्यानता बढ़ती है। बस ये तीन चीज़ थी इस चैप्टर में मेनली। I hope आप लोग समझ गए होंगे। समझ गए हैं तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैं मिलूंगा आपको ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।